हेलो दोस्तों, स्वागत है फिर से आपका आप सभी के अपने यूट्यूब चैनल नेक्स्ट यू में, द वे ऑफ सक्सेस। दोस्तों, आज मैं आपके लिए पोषक पदार्थ से संबंधित प्रश्नों का पार्ट थ्री लेकर आया हूँ। पार्ट वन और पार्ट टू मैं पहले ही अपलोड कर चुका हूँ, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी। आप हमें टेलीग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। तो आइए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। क्वेश्चन नंबर पहला है, संतृप्त वसा में कार्बन कार्बन के मध्य कौन सा बंध पाया जाता है? ऑप्शन नंबर ए द्विबंध, ऑप्शन नंबर बी एकल बंध, ऑप्शन नंबर सी त्रिबंध या ऑप्शन नंबर डी सभी। तो दोस्तों, हर क्वेश्चन में आपको दस सेकंड का समय दिया जाएगा आंसर को सोचने के लिए। उस दस सेकंड के बाद मैं आपको क्वेश्चन का आंसर बताऊंगा। तो आइए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा। दस सेकंड होते हैं समाप्त, तो देखते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी एकल बंध। एकल बंध जो होता है वो संतृप्त वसा में जो होता है कार्बन कार्बन के मध्य पाया जाता है। अगर असंतृप्त वसा की बात करूँ तो असंतृप्त वसा में जो होता है कार्बन कार्बन के मध्य द्विबंध पाया जाता है। संतृप्त वसा में जितने भी प्रकार की जंतु वसा होती है, एनिमल फैट्स जो होते हैं जैसे दूध, मक्खन, ये सभी संतृप्त वसा के अंतर्गत आते हैं। आइए देखते हैं next question. Question number two, vitamin B seven का रासायनिक नाम क्या है? Option number A niacin, option number B biotin, option number C folic अम्ल या ऑप्शन नंबर डी पैराडॉक्सिन। तो आपके पास दस सेकंड का समय है, आपको बताना है कि विटामिन बी सेवन जो होता है उसका केमिकल नेम क्या होता है। नियासिन, बायोटीन, फॉलिक अम्ल या फिर पैराडॉक्सिन। तो आइए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर है option number B biotin. Vitamin B seven का जो केमिकल नेम होता है वो होता है बायोटीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दंत क्षय को रोकने के लिए कौन सा तत्व आवश्यक है? Option number A calcium, option number B fluorine, option number D sodium या ऑप्शन नंबर डी आयोडीन। तो आपको बताना दंत क्षय जो होता है उसे रोकने के लिए कौन सा तत्व जो होता है वो आवश्यक होता है? कैल्शियम, फ्लोरीन, सोडियम या फिर आयोडीन। आइए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर है option number B fluorine. Fluorine तत्व जो होता है वो हमारे दंत क्षय को रोकने के लिए आवश्यक होता है। अगर फ्लोरीन के संकेत की बात करूं तो फ्लोरीन का संकेत होता है एफ ई और इसका एटॉमिक नंबर यानी परमाणु क्रमांक की बात की जाए तो वो होता है नौ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में सबसे अधिक कौन सा तत्व पाया जाता है? Option number A carbon, option number B nitrogen, option number C iron या ऑप्शन नंबर डी ऑक्सीजन। तो आपको बताना है दोस्तों कि मानव शरीर जो होता है उसमें सबसे अधिक कौन सा तत्व पाया जाता है।
कार्बन, नाइट्रोजन, आयरन या फिर ऑक्सीजन। तो आइए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर है option number D oxygen. Oxygen तत्व जो होता है वो मानव शरीर में सबसे अधिक पाया जाता है। लगभग पचास परसेंट या पचास से ऊपर जो होता है ऑक्सीजन जो होता है वो हमारे शरीर में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंजाइम मूल रूप से क्या होते हैं? विटामिन, प्रोटीन, लिपिड या फिर वसा। तो आपको बताना है दोस्तों, हमारे शरीर के अंदर जितने भी प्रकार के एंजाइम पाए जाते हैं जो हमारी जैव रासायनिक क्रिया के लिए जिम्मेदार होते हैं, वे मूल रूप से क्या होते हैं? विटामिन, प्रोटीन, लिपिड या फिर वसा। तो आइए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या है। इसका राइट आंसर है option number B protein. Enzyme जो होते हैं वो मूल रूप से एक प्रकार के प्रोटीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पॉलिश किए हुए चावल के अधिकतम सेवन से किस विटामिन की कमी हो जाती है? Option number A vitamin B, option number C, option number B है vitamin C, option number C vitamin K या option number D vitamin A. तो आपको बताना दोस्तों, पॉलिश किया हुआ चावल जब हम उसका अधिकतम मात्रा में सेवन करते हैं तो हमारे अंदर किस विटामिन की कमी हो जाती है? बी, सी, के या फिर ए। तो आइए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर है option number D vitamin A. Vitamin A की जो होती है वो हमारे शरीर के अंदर कमी हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से विटामिन ए सबसे ज़्यादा किसमें पाया जाता है? ऑप्शन नंबर ए गाजर, option number B soybean, option number C अंकुरित अनाज या ऑप्शन नंबर डी हरी सब्जियां। तो आपको बताना है इनमें से ऐसी कौन सी चीज़ है जिसमें सबसे अधिक जो होता है वो विटामिन ए जो होता है वो पाया जाता है। गाजर, सोयाबीन, अंकुरित अनाज या फिर हरी सब्जियां। आइए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए गाजर। गाजर जो होता है इसमें विटामिन ए जो होता है सबसे ज़्यादा पाया जाता है। इसके अलावा मछली की जो आँख होती है उसमें भी जो होता है विटामिन ए पाया जाता है। और विटामिन ए की कमी से जो होता है रतौंधी यानी नाइट ब्लाइंडनेस नामक जो होता है वो रोग हो जाता है। विटामिन ए का केमिकल नेम की बात की जाए तो उसका केमिकल नेम होता है रेटिनॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी भी मांसाहारी भोजन में कौन सा विटामिन नहीं पाया जाता है? Option number A vitamin C, option number B vitamin A, option number C vitamin K या option number D vitamin B two. तो आपको बताना है किसी भी प्रकार के जो मांसाहारी भोजन होता है उसमें से कौन सा विटामिन हमें प्राप्त नहीं होता। Vitamin C, vitamin A, vitamin K या फिर विटामिन बी टू।
आइए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर है option number A vitamin C. Vitamin C जो होता है किसी भी मांसाहारी भोजन से हमें प्राप्त नहीं होता है। विटामिन सी केवल जो होता है वो हमें खट्टे फलों से प्राप्त होता है, सबसे अधिक आंवला में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसे विटामिन एच बी कहा जाता है? Option number A vitamin B seven, option number B vitamin B three, option number C vitamin B five या option number D vitamin B nine. तो आपको बताना है दोस्तों इसमें से ऐसा कौन सा विटामिन है जिसे विटामिन एच भी माना जाता है? बी सेवन को, बी थ्री को, बी फाइव को या फिर बी नाइन को। तो दस सेकेंड होते हैं समाप्त। आइए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर है option number A vitamin B seven. Vitamin B seven जो होता है इसे विटामिन एच भी कहा जाता है। और दोस्तों विटामिन बी सेवन की कमी से जो होता है वो लकवा रोग हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किसे मानव शरीर का ईंधन कहा जाता है? अब ऑप्शन नंबर ए वसा, option number B fructose, option number C glucose या ऑप्शन नंबर डी सुक्रोज। तो आपको बताना दोस्तों इनमें से ऐसी कौन सी चीज़ है जिसे मानव शरीर का ईंधन कहा जाता है? वसा को, फ्रक्टोज को, ग्लूकोज को या फिर सुक्रोज को। तो आइए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर है option number C glucose. Glucose जो होता है उसे मानव शरीर का ईंधन माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटीन की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? क्वाशियोरकर, मैरास्मस, सूखा रोग या ऑप्शन नंबर डी सभी। तो आपको बताना दोस्तों कि प्रोटीन की कमी से हमारे शरीर में कौन सा रोग हो जाता है? क्वाशियोरकर, मैरास्मस, सूखा रोग या फिर सभी। तो आइए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी सभी। प्रोटीन की कमी से क्वाशियोरकर, मैरास्मस, सूखा रोग ये सभी प्रकार के रोग जो होते हैं वो प्रोटीन की कमी से होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बारह, निम्न में से किसे मानव शरीर में ऊर्जा का द्वितीय स्रोत कहा जाता है? वसा, option number B protein, vitamin या ऑप्शन नंबर डी कार्बोहाइड्रेट। तो हमें बताना है कि इनमें से किसे मानव शरीर में जो होता है ऊर्जा का सेकेंडरी सोर्स यानी सेकेंडरी सोर्स ऑफ एनर्जी किसे कहा जाता है मानव शरीर के लिए? वसा को, प्रोटीन को, विटामिन को या फिर कार्बोहाइड्रेट को। तो आइए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए वसा। वसा को जो होता है वो मानव शरीर के लिए ऊर्जा का द्वितीय स्रोत कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, खनिज लवण मुख्य रूप से क्या होते हैं? एंजाइम, हार्मोन, कार्बनिक पदार्थ या ऑप्शन नंबर डी अकार्बनिक पदार्थ। तो आपको बताना दोस्तों, खनिज लवण जो होते हैं, मिनरल्स जो होते हैं, उन्हें मुख्य रूप से क्या माना जाता है? एंजाइम, हार्मोन, कार्बनिक पदार्थ या फिर अकार्बनिक पदार्थ। तो दस सेकंड होते हैं समाप्त। आइए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी अकार्बनिक पदार्थ। खनिज लवण जो होते हैं मुख्य रूप से ये अकार्बनिक पदार्थ होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छिली हुई सब्जियों को धोने से कौन सा विटामिन नष्ट हो जाता है? Option number A vitamin C, option number B vitamin A, option number C vitamin K या ऑप्शन नंबर डी विटामिन बी। तो आपको बताना है कि हम छिली हुई सब्जियों को धोते हैं तो कौन सा विटामिन जो होता है वो नष्ट हो जाता है? Vitamin C, vitamin A, vitamin K या फिर विटामिन बी फाइव। तो आइए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर है option number A vitamin C. Vitamin C जो होता है वो नष्ट हो जाता है क्योंकि विटामिन सी जो होता है वो पानी में घुलनशील होता है, इस कारण छिली हुई सब्जी को धोने से विटामिन सी जो होता है वो नष्ट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन बी फाइव का रासायनिक नाम क्या होगा? Option number A niacin, option number B thiamine, option number C riboflavin या ऑप्शन नंबर डी है पेंटाथोनिक। तो आपको बताना इसमें से विटामिन बी फाइव का केमिकल नेम यानी रासायनिक नाम क्या होता है? नियासिन, थायमीन, राइबोफ्लेविन या फिर पेंटाथोनिक। आइए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या है। इसका राइट आंसर होगा option number A pent option number D pantothenic. Vitamin B five जो होता है उसका केमिकल नेम होता है पेंटाथोनिक अम्ल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य में प्रोटीन का पाचन सर्वप्रथम कहाँ होता है? ऑप्शन नंबर ए मुख, ऑप्शन नंबर बी आमाशय, ऑप्शन नंबर सी वसा या ऑप्शन नंबर डी खनिज लवण। तो आपको बताना है दोस्तों, मनुष्य में प्रोटीन का पाचन सर्वप्रथम कहाँ होता है? मुख, आमाशय, वसा या फिर खनिज लवण। आइए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी आमाशय। आमाशय जो होता है उसमें मनुष्य में प्रोटीन का पाचन सबसे पहले होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कठोर परिश्रम करने वाले पुरुष को दैनिक कितनी ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है? ऑप्शन नंबर है तीन हज़ार calorie kilo calorie, option number B सत्ताईस सौ kilo calorie, option number B चार हज़ार किलो कैलोरी या ऑप्शन नंबर डी छः हज़ार किलो कैलोरी। तो आपको बताना है दोस्तों कि जो व्यक्ति पुरुष कठिन परिश्रम करता है उसे डेली कितनी एनर्जी की आवश्यकता पड़ती है? तीन हज़ार किलो कैलोरी, सत्ताईस सौ किलो कैलोरी, चार हज़ार किलो कैलोरी या फिर छः हज़ार किलो कैलोरी।
तो आइए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी चार हज़ार किलो कैलोरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक गिलास पानी से कितनी ऊर्जा प्राप्त होती है? दो कैलोरी, जीरो कैलोरी, एक कैलोरी या ऑप्शन नंबर डी एक बटे दो कैलोरी। तो आपको बताना दोस्तों कि हम अगर एक गिलास पानी पीते हैं तो उससे कितनी कैलोरी ऊर्जा जो होती है हमें प्राप्त होती है? दो कैलोरी, जीरो कैलोरी, एक कैलोरी या फिर एक बटे दो कैलोरी। तो आइए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या है। इसका राइट आंसर होगा option number B zero calorie. अगर हम एक गिलास पानी पीते हैं तो उससे हमें जीरो कैलोरी ऊर्जा जो होती है वो प्राप्त होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, मानव शरीर का कितना प्रतिशत भाग खनिज लवण से मिलकर बना होता है? ऑप्शन नंबर ए दस प्रतिशत, ऑप्शन नंबर बी चार प्रतिशत, ऑप्शन नंबर सी पंद्रह प्रतिशत या ऑप्शन नंबर डी बीस परसेंट। आपको बताना है इनमें से ऐसा कितना परसेंट जो भाग होता है वो मनुष्य के शरीर का वो खनिज लवण यानी मिनरल से मिलकर बना होता है। आइए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी चार परसेंट। चार परसेंट भाग जो होता है वो हमारे शरीर का खनिज लवण बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में लगभग कितने तत्व पाए जाते हैं? ऑप्शन नंबर है उनतीस, ऑप्शन नंबर बी सत्ताईस, ऑप्शन नंबर सी बत्तीस या ऑप्शन नंबर डी पच्चीस। आपको बताना है कि हमारे शरीर में लगभग कितने जो होते हैं वो तत्व पाए जाते हैं, उनतीस, सत्ताईस, बत्तीस या फिर पच्चीस। आइए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर है उनतीस। मानव शरीर में जो होते हैं लगभग उनतीस तत्व पाए जाते हैं, जिसमें से सबसे अधिक हमारे शरीर में ऑक्सीजन पाया जाता है। उसके बाद हमारे हड्डियों में सबसे अधिक पाया जाने वाला तत्व कैल्शियम होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इक्कीस, मानव शरीर का अल्प पोषक किसे कहा जाता है? Option number A vitamin, option number B protein, option number C वसा या ऑप्शन नंबर डी खनिज लवण। तो दस सेकेंड का समय आपको बताना है कि इनमें से ऐसा कौन सी चीज़ है जिसे मानव शरीर का अल्प पोषक कहते हैं, विटामिन को, प्रोटीन को, वसा को या फिर खनिज लवण को। आइए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी खनिज लवण। खनिज लवण जो होते हैं उन्हें मानव शरीर का अल्प पोषक कहते हैं, क्योंकि ये शरीर का केवल चार से पाँच प्रतिशत भाग ही जो होते हैं वो बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर का अधिकांश भाग किससे मिलकर बनता है? ऑप्शन नंबर ए वसा, option number B vitamin, option number C protein या ऑप्शन नंबर डी खनिज लवण। तो आपको बताना है कि मानव शरीर का अधिकांश भाग किससे मिलकर बनता है, वसा से, प्रोटीन से, विटामिन से या फिर खनिज लवणों से।
आइए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर है option number C protein. Protein जो होते हैं वो मानव शरीर का अधिकांश भाग जो होते हैं वो बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेईस, मानव शरीर की धीमी वृद्धि के लिए जिम्मेदार है विटामिन, प्रोटीन, वसा या फिर खनिज लवण। तो आपको बताना है कि इनमें से ऐसा कौन सा तत्व है जो मानव शरीर की धीमी वृद्धि के लिए जो होता है वो जिम्मेदार होता है, प्रोटीन, विटामिन, वसा या फिर खनिज लवण। तो आइए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी प्रोटीन। अगर हमारे शरीर में प्रोटीन की कमी हो जाए तो मानव शरीर की जो होती है वो धीमी वृद्धि के लिए जो होता है जिम्मेदार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंत के जीवाणुओं द्वारा संश्लेषित होने वाला विटामिन कौन सा है? Option number A vitamin A, option number B vitamin B, option number C vitamin D या ऑप्शन नंबर डी विटामिन के। तो आपको बताना है कि हमारे शरीर में आंत में जो जीवाणु पाए जाते हैं उसके द्वारा संश्लेषित होने वाला विटामिन कौन सा है? Vitamin A, vitamin B, vitamin D या फिर विटामिन के। तो आइए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या है। इसका राइट आंसर होगा option number D vitamin K. Vitamin K जो होता है वो हमारे आंत के जीवाणुओं द्वारा संश्लेषित होता है और विटामिन के जो होता है वो रक्त का थक्का जमाने में सहायक। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पच्चीस और आज की वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है, कार्बोहाइड्रेट शरीर में किस रूप में संचित रहता है? Option number A vitamin, option number B protein, option number C glycogen या ऑप्शन नंबर डी ग्लूकोज। तो आपको बताना है कि हमारे शरीर में जो अतिरिक्त कार्बोहाइड्रेट होता है वो शरीर में किस रूप में संचित हो जाता है? विटामिन के रूप में, प्रोटीन के रूप में, ग्लाइकोजन के रूप में या फिर ग्लूकोज के रूप में। आइए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी ग्लाइकोजन। अतिरिक्त जो कार्बोहाइड्रेट होता है वो हमारे शरीर में ग्लाइकोजन के रूप में एकत्रित रहता है और आवश्यकता पड़ने पर या जब हमें ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है यही ग्लाइकोजन जो होता है वो ग्लूकोज में परिवर्तित होकर हमें ऊर्जा प्रदान करता है। तो दोस्तों ये था आज की वीडियो का आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पच्चीस। दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि लॉकडाउन चल रहा है हमारे देश में, तो सभी लोग अपने घर में सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए और बाहर जाने पर मास्क का प्रयोग जरूर करें।